नमस्कार, आज की खबर चैनल में हम आपका स्वागत करते हैं। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज कौन-कौन सी खबरें लेकर आए हम आपको बताएंगे दोस्तों। आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज लेकर आए दोस्तों दो बड़ी खबरें। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है, देवी दुर्गा आज नाव पर सवार होकर घर घर आ रही है। इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, संस्कारी पिता आलोक नाथ पर लगा यौन शोषण का आरोप। इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताएंगे। शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमारा Khabro Ka Silsila और पहली खबर हम आपको बताते हैं। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है, देवी दुर्गा आज नाव पर सवार होकर घर घर आ रही है। इस खबर के बारे में हम आपको पूरी जानकारी देने जा रहे हैं दोस्तों। आज से नवरात्रि का जो मौसम है दोस्तों, नौ दिनों का, वह शुरू हो गया है। हाँ दोस्तों, आज से घर घर के अंदर माता रानी के भजन होंगे, कीर्तन होंगे। दोस्तों आज से नौ दिन तक नवरात्रि चलेगी। हम आपको बताएं दोस्तों, आज से नवरात्रि शुरू हो गई है। और दोस्तों हम आपको बताएं, इस बार जो देवी माता है दोस्तों, दुर्गा माता दोस्तों, वह इस बार नाव पर सवार होकर आ रही है, जो दोस्तों अत्यंत शुभ माना गया है। और दोस्तों जब जाएगी तो दोस्तों हाथी पर सवार होकर जाएगी। हाँ दोस्तों, दुर्गा माता जब भी दोस्तों नाव पर सवार होकर आती है तो दोस्तों अपने साथ खुशहाली लाती है। और दोस्तों यह सब लोगों के लिए शुभ संकेत है। हम आपको बताएं दोस्तों, 10 अक्टूबर 2018 बुधवार आज से नवरात्रि प्रारंभ हो रही है। और दोस्तों 18 अक्टूबर 2018 शुक्रवार को दोस्तों नवरात्रि का समापन होगा। हम आपको बताएं, यह आश्विन शुक्ल पक्ष की शारदीय नवरात्रि है। दोस्तों इसे शक्ति प्राप्त करने वाली नवरात्रि भी कहा जाता है। दोस्तों आज से नौ दिनों तक नौ देवियों की पूजा होगी। दोस्तों दोस्तों आप लोगों ने भी अपने घर के अंदर नवरात्रि का जो कलश होता है दोस्तों वह स्थापित कर लिया होगा। और दोस्तों आपको नौ दिनों तक लगातार माता रानी की पूजा करनी है दोस्तों, उनकी सेवा करनी है। और दोस्तों हम आपको बताएं, जब भी माता रानी दोस्तों प्रस्थान करेगी हाथी के ऊपर तो दोस्तों हम आपको बताएं आपके घर के अंदर बहुत सारी खुशहाली लेकर आएगी। और दोस्तों हम आपको बताएं, माता रानी आपके घरों को दोस्तों धन धान्य से भर देगी। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं, नौ दिनों तक आपको माता रानी, दोस्तों कई लोग हनुमान जी की पूजा करते हैं नौ दिनों तक। दोस्तों हम आपको बताएं, जो ये नवरात्रि है दोस्तों, इस बार के नवरात्रि बड़े ही शुभ माने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, यदि आप यह नौ दिनों तक जो नवरात्रि चल रही है दोस्तों इनको करते हो तो दोस्तों आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव भी आ सकता है। दोस्तों हम आपको बताएं, आपको नौ दिनों तक भगवान की पूजा पाठ करनी है दोस्तों, उसके अंदर आपको मन लगाना है। हो सकता है दोस्तों आपकी ज़िंदगी संवर जाए। हमारी आज की दूसरी बड़ी खबर है संस्कारी पिता आलोक नाथ के बारे में। हम आपको बताएं दोस्तों, हम जिनको संस्कारी पिता समझते थे दोस्तों वह संस्कारी पिता नहीं है। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं, संस्कारी पिता आलोक नाथ के ऊपर दोस्तों यौन शोषण का आरोप लगाया दोस्तों। और दोस्तों यह आरोप लगाया दोस्तों उन्हीं की इंडस्ट्री की एक महिला ने। हाँ दोस्तों, हम आपको पूरी बात बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, तनुश्री दत्ता ने दोस्तों जिस प्रकार नाना पाटेकर के ऊपर यौन शोषण का आरोप लगाया था दोस्तों, दोस्तों इसी प्रकार कई महिलाएं दोस्तों अब वह खुलकर सामने आ रही है। और दोस्तों हम आपको बताएं जो पुरानी बातें हैं दोस्तों उनको सामने ला रही है। दोस्तों इस प्रकार ही एक पुरानी बात सामने आई है दोस्तों आलोक नाथ के बारे में। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं जो नाना पाटेकर है दोस्तों, कैलाश खेर है और विकास बहल है दोस्तों, इनके ऊपर दोस्तों यौन शोषण और हिंसा का आरोप लग चुके हैं दोस्तों। और अब बारी है दोस्तों संस्कारी पिता आलोक नाथ की। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएं आलोक नाथ के ऊपर दोस्तों यौन शोषण का आरोप किसने लगाया है दोस्तों आप नहीं जानते होंगे, हम आपको उनका नाम बताते हैं दोस्तों। उनका नाम है विंटा नंदा। हाँ दोस्तों, उनका नाम है विंटा नंदा। और दोस्तों यह राइटर और प्रोड्यूसर है। हम आपको बताएं दोस्तों, फेसबुक के ऊपर विंटा नंदा ने बहुत बड़ी पोस्ट लिखी है। और दोस्तों इस पोस्ट के अंदर दोस्तों आलोक नाथ के ऊपर खुलकर इल्ज़ाम लगाए हैं। और दोस्तों इस पोस्ट के अंदर यह बताया है कि आलोक नाथ ने उनके साथ उस रात क्या किया। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएंगे कि उस रात विंटा नंदा के साथ क्या हुआ था। दोस्तों यह बात उन्होंने फेसबुक पोस्ट के अंदर लिखी है। हम आपको बताएं दोस्तों, यह नब्बे के दशक की बात है। हाँ दोस्तों, उस समय मशहूर शो तारा का निर्माण हो रहा था दोस्तों। और हम आपको बताएं दोस्तों, तारा की जो राइटर और प्रोड्यूसर है दोस्तों वह कौन थी, विंटा नंदा। हम आपको बताएं उन्होंने अपनी पोस्ट के अंदर ये बात कही है कि दोस्तों उस समय रात के दो बजे थे दोस्तों। और दोस्तों उस दिन आलोक नाथ के घर पर पार्टी चल रही थी और वह रात को दो बजे अपने घर जाने के लिए निकली थी। लेकिन दोस्तों उनको ऐसा लग रहा था कि उनकी ड्रिंक के अंदर कुछ मिला दिया गया है। हाँ दोस्तों, नशीली दवाई उनके ड्रिंक के अंदर मिला दी गई है, उनको ऐसा लग रहा था दोस्तों। उनका सिर भारी हो रहा था। हम आपको बताएं दोस्तों, वह रात को दो बजे पैदल ही अपने घर के लिए रवाना हो गई। लेकिन दोस्तों हम आपको बताएं पीछे से आलोक नाथ गाड़ी लेकर आते हैं दोस्तों, ऐसा कहना है विंटा नंदा का। और दोस्तों वह उनको गाड़ी के अंदर बैठाते हैं और अपने साथ विंटा नंदा के घर पर उनको ले जाते हैं, उनको छोड़ने के लिए। और दोस्तों अंदर तक आ जाते हैं। और दोस्तों उस दिन उनके साथ दोस्तों उनका वह शोषण करते हैं। और हम आपको बताएं दोस्तों, फिर वह चले जाते हैं। दोस्तों जब वह सुबह सोकर उठती है तो उनको ऐसा लगता है कि उनके साथ कुछ गलत हुआ है, लेकिन दोस्तों वह किसी को भी कुछ नहीं बताती है। और दोस्तों इस बात को वह अब बता रही है दोस्तों जब दो हज़ार अट्ठारह चल रहा है। और दोस्तों जब तनुश्री दत्ता ने नाना पाटेकर के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया है तो दोस्तों हम आपको बताएं यह पुरानी बात है। और दोस्तों इस प्रकार का इल्ज़ाम आलोक नाथ के ऊपर लगा है। और दोस्तों हम आपको बताएं आलोक नाथ ने क्या कहा, मैं विंटा को अच्छे से जानता हूं इसलिए मैं चुप ही रहूंगा, उन्हें अपने विचार रखने का पूरा हक है, समय आने पर सही बात सामने आ जाएगी। दोस्तों ऐसा कहना है आलोक नाथ का।
दोस्तों, यह हमारी आज की तमाम खबरें। आप हमारा जो चैनल आज खबर उसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।